किसी इंसान में जीने के लिए इतनी ज़्यादा चाहत हो सकती है, खैर ये सब चीज़ें आपको इस मूवी में देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं क्रैंक मूवी के बारे में। ये 2006 में आई थी और इसका सीक्वल 2009 में आया था। अब जो सीक्वल यानी जो 2009 वाली मूवी है क्रैंक 2 है, वो वहीं से शुरू होती है जहां पर क्रैंक 1 खत्म होती है, शायद शायद वहीं से शुरू होती है। दरअसल ये दोनों मूवीज मैंने बहुत टाइम पहले देखी थी तो मुझे याद नहीं कि एग्जैक्ट क्या हुआ, मतलब सेकंड मूवी में क्या हुआ। फर्स्ट मूवी मुझे इसलिए याद है क्योंकि मैंने उसे दोबारा देखा है। खैर अब मुद्दे की बात पे आते हैं, मतलब मुद्दे पे आते हैं, आ, मतलब कहानी की चर्चा कर लेते हैं। तो क्रैंक वन की जो कहानी है, यानी जो 2006 में जो मूवी आई है उसकी जो कहानी है कि एक व्यक्ति है जिसका नाम होता है चेविलियस, चेविलियस शायद मैंने सही से उसका नाम लिया हो। तो इस व्यक्ति को जहर दे दिया जाता है, इसी के किसी मतलब दूसरा एक बंदा होता है, दरअसल ये गुंडा होता है चेविलियस, hitman होता है, कातिल होता है, दूसरों को मारता है पैसे लेकर। तो इसी से कोई दुश्मनी निकाल रहा होता है, उसने इसको जहर दे दिया होता है। खैर वो सारी चीजें जब आप मूवी देखोगे तो समझ जाओगे कि जहर कैसे दिया है। और ये जहर जो होता है वो एक चाइनीज जहर होता है। खैर सबसे पहले मेरा दिमाग में यही याद आई, यार ये चाइनीज जहर है, इससे तो बस मर लिया इंसान, मतलब चाइनीज चीजें कहाँ चलती हैं, मतलब चले तो जो भी है आपने सुना भी होगा। तो खैर मुद्दे को हटाते हैं, वापस आते हैं अपनी मूवी के ऊपर। तो इसको जब ये जहर दे दिया जाता है तो कहा जाता है कि देखो तुम्हारे पास थोड़ा सा वक्त है, तो मतलब अपने आप को बचा सको तो बचा लो, क्योंकि इसके अंदर तुम्हारा खून जमना स्टार्ट हो जाएगा, तुम मर जाओगे। और यहाँ पर यह व्यक्ति इतनी इसके अंदर दृढ़ इच्छा है, दृढ़ शक्ति है, वैसे सीखने को मिल सकता है कि आपके अंदर दृढ़ शक्ति इतनी है तो जहर भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। सेम इस चेविलियस के साथ होता है, चेविलियस चेविलियस शायद शायद यही नाम होगा। तो यह व्यक्ति इतनी ज्यादा हदें पार कर जाता है कि मतलब सोची भी नहीं होगी, सोची भी नहीं होगी, कहीं सुना सुना लगता है। अपने आप को जीवित रखने के लिए ये इंसान हर हदें पार करता जा रहा है। इसको अपने आप को जिंदा रखना है तो ये मतलब इस जहर को अगर तोड़ना है, खैर वो स्पॉइलर तो नहीं जाएगा, क्या वो अपने अपने अंदर जो एक adrenaline होता है ना, इंसान के अंदर एक adrenaline होता है, adrenaline adrenaline, तो उसको बूस्टअप करने के लिए ये बहुत सारी चीजें पीता है, बहुत सारी चीजें खाता है, बहुत सारी चीजें करता भी है। वो चीजें क्या करता है जब आप मूवी देखोगे तब समझ जाओगे, क्योंकि वो अडल्ट चीजें हैं, ये बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। इस मूवी की जो लेंथ है तकरीबन डेढ़ घंटे के आसपास है और ये मूवी मतलब जिस स्पीड से चलती है, आप मतलब कोई भी सीन ऐसा नहीं होगा कि आप इसको मिस करना चाहोगे, क्योंकि इतनी तेजी से, और हम इसके साथ ऐसे कनेक्ट होते हैं कोई कहीं पर भी, शायद मुझे याद आ रहा हूं मैं कहीं बोर हुआ हूं, नहीं, मैं इस बावजूद इस मूवी को सेकंड टाइम देख रहा हूं और मैं कहीं पर भी बोर नहीं हुआ। हाँ, कोई इंसान अगर इसके अंदर ये देखने सोच रहा है कि इसके अंदर स्टोरी मैं अच्छी चाहता हूं, तो वो स्टोरी इसके अंदर इतनी आपको खास नहीं देखने को मिलेगी। एक सिंपल स्टोरी है, एक व्यक्ति को जहर दिया जाता है, वो जीने के लिए कोशिश कर रहा है, अपने मतलब सर्वाइव कर रहा है, तो वो चीजें आपको देखने को मिलेगी। कुछ एक सीन मुझे इसमें लगे, अगर वो ना होते तो ये मूवी और ज्यादा अच्छी हो सकती थी। खैर वो चीजें मैं नहीं डिस्कस करूंगा कि वो वाला सीन कौन सा है, खैर, क्योंकि यार आपको स्पॉइलर मिल जाएगा। अब मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा seven out of ten star. अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। और हाँ, इसके अंदर गाली गलोच है, एडल्ट सीन बहुत ज़्यादा है, तो बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। हिंदी डब में भी आप लोगों को देखने को मिलेगी, लेकिन हिंदी की बजाय आप इसको इंग्लिश में ही देखो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि उसके अंदर एक फील आता है। हिंदी डब के अंदर मतलब एक साउंड की प्रॉब्लम मुझे लगी, वो मुझे अच्छी नहीं लगी यार डबिंग। तो प्रेफर यही करूंगा मैं, मतलब मैं आपको रिकमेंडेड यही करूंगा कि आप इसको इंग्लिश डब में, इंग्लिश वर्जन में ही देखो। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।